नमस्कार दोस्तों, इनकी उम्र 49 इयर्स प्लस 6 मंथ की हो चुकी है। ये ऐसा हाथ है, इनके हाथ में बहुत बढ़िया साइन है, पर फिर भी उसका फल अभी तक चाहिए वैसा नहीं मिला होगा उनको अभी तक। तो मैं पिछ कई पुराने वीडियो में आपने एक डायलॉग सुना होगा, कोई भी साइन पूरा फल नहीं देती पर फल दिए बिना रहती भी नहीं। तो इनके जीवन में भी ऐसा ही है। आने वाले समय में इनको फल भी मिलेगा और ये अभी तक पूर्ण फल क्यों नहीं पाए वो भी आपको एनालिसिस में पता चलेगा कि इनको पूरा फल क्यों नहीं मिला। तो इन सारी चीज़ों पर हम आगे बढ़ते हैं। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो लाइन ऊपर की तरफ हो तो ऐसे लोग समय पर जो निर्णय लेना होता वो ले नहीं पाते और उसके बाद पछतावा होता है, ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था, और ये जीवन भर प्रॉब्लम रहता है, इसका कोई उपाय भी नहीं। यहाँ पर ये हाथ चौड़ाई कम है, यहाँ पर चौड़ाई ज़्यादा है, तो ऐसे लोग या तो जॉब करते या पार्टनरशिप में व्यापार करते। ये पूरा रेक्टेंगल पाम है, तो ऐसे लोग सेल्स और मार्केटिंग मार्केटिंग में काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं। और ये चौड़ाई भी है तो व्यक्ति मेहनती भी होता है। फर्स्ट फैलाइन नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी। सेकंड फैलाइन भी व्यवस्थित है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और अंगूठा ये छाया के हिसाब से मुझे यहाँ पर लाइन लग रही है, यहाँ पर धूप छाव आ गई है हाथ पर, पर ये मांसल ही लग रहा है, तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति होता है। फर्स्ट ये उंगलियां छोटी है तो व्यक्ति फास्ट निर्णय लेता है और हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। और फर्स्ट उंगली थोड़ी सी बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना अच्छी खासी पाई जाती है। सूर्य की उंगली काफ़ी बड़ी है, ये व्यक्ति की हिम्मती स्वभाव शो करती है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो आसानी से व्यक्ति लेता है। और ये उंगली भी फर्स्ट फैलाइन तक पहुंच रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। बुध पर्वत पर छोटी छोटी लाइनें, ये अति रिस्क टेकर लोग होते हैं। और यहाँ पर अगर ये साइन होगी, एक बाय प्रोडक्ट ही समझो इसको, ये ज़्यादातर बड़ी फिश साइन वालों के हाथ में ये साइन होती है यहाँ पर। और छोटी छोटी लाइनें हो तो व्यक्ति बहुत अच्छा रिस्क टेकर होता है, यानी ज़रूरत से ज़्यादा रिस्क लेता है अपने जीवन में।
और बुध पर्वत व्यवस्थित है तो मध्यम सुंदरता रहेगी। दो चार भाषाओं के जानकार होंगे क्योंकि लाइन अच्छी है, मध्यम से अच्छी सुंदरता होती है। बिजनेस माइंड होते व्यक्ति, ये सारे गुण व्यक्ति को मिलते हैं। अब इनके साइनों को देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर ये ऊपर की तरफ नहीं दिख रही है, यहाँ पर ये मैं नीचे की तरफ से कैसे घुमाव ले रही है वो इस फोटो में दिख रहा है। ये यहाँ तक चली, ये ऊपर जो लाइन जा रही है वो दूसरे फोटो में मैं दिखाता हूँ, और ये ऐसे चली, क्लियर कट ये लाइन घुमाव ले रही है। अब दूसरे फोटो में देखते हैं, यहाँ से घुमाव ली इस लाइन ने और ये घूमकर ऐसे ली। कितनी बड़ी फिश साइन है, फिर भी इनको अपना ड्यूज मिला नहीं है जीवन में। यानी केवल साइन आने से ही आप सफल हो जाते हो ऐसा नहीं है। palmistry एक ऑर्केस्ट्रा की तरह है, सारे यंत्र जो बजते वो एक सुर में बजने चाहिए, तब जाकर जीवन में उन्नति होती है। हाँ ठीक है, ये साइन की वजह से पैसा इनके पास भरपूर घुमा होगा, भरपूर, उसमें कोई ना नहीं, पर ये वो लेवल का विकास नहीं कर पाए होंगे। और एक साइन यहाँ पर भी है। सोचिए, इतना बेटर, इतना अच्छा हाथ होने के बावजूद यहाँ पर विद्या रेखा है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है, और बेसिक नॉलेज के कारण लोग इनको पूछ पूछ कर भी काम करते हैं, और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। यहाँ पर एक स्क्वायर साइन नज़र आ रही है, ये व्यक्ति को इंटरनेशनल लेवल का काम करवाती है और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह व्यक्ति रहता है जीवन में। आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में बल्ले बल्ले है, इनको क्या प्रॉब्लम है। बढ़िया सी स्क्वायर साइन यहाँ पर है, ये पुश्तैनी जमीन जायदाद के दिलाती है व्यक्ति को यहाँ पर। और कंटिन्यू फेट लाइनें बनी हुई है। इनकी उम्र 49 हो गई, तो फेट लाइन पर इस जगह पर बहुत ध्यान से हम आकलन करेंगे यहाँ का।
और ये लाइन जब किसी व्यक्ति के हाथ में होती है तो ऐसे लोगों को बड़े-बड़े लोग संपर्क में आते हैं जीवन में, यानी इनकी जो कैपेसिटी होगी उससे भी बड़े-बड़े लोग इनके जीवन में संपर्क में आते हैं। जुपिटर माउंट काफ़ी बढ़िया है, तो ऐसे लोगों को पारिवारिक और सांसारिक सुख जीवन में अच्छा मिलता है। कंटिन्यू चलने वाली लाइन ये व्यक्ति के हाथ में हो तो कभी अगर आर्थिक परिस्थिति खराब भी हो तो भी नाम खराब नहीं होने देती। यानी किसी को सामने से होकर भी बताया अरे मुझे इतना लॉस गया है, तो भी सामने वाला एक्सेप्ट नहीं करता, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है, और ऐसे करके उस चीज़ को उड़ा देता है, चार लोगों को बोलता ही नहीं। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम देती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुण व्यक्ति को मिलते हैं। अंदरूनी मंगल भी काफ़ी उत्तम है, तो शारीरिक ऊर्जा व्यक्ति के जीवन में काफ़ी उत्तम रहती है। एनर्जेटिक लोग होते हैं ये लोग। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा, और कितना क्लीन है देखिए आप। ऐसे लोग जब किसी से मिलते हैं एनर्जी के साथ मिलते हैं, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। एक ये जो पैरेलल लाइन चलती है माइंड लाइन के पास, ये इंसोमिया लाइन यानी नींद से रिलेटेड इश्यू रहते हैं इनके जीवन में, और ये इश्यू कंटिन्यू नहीं रहते। किसी समय बहुत हैवी नींद का प्रॉब्लम होगा दो तीन साल, फिर वापस थोड़े साल सॉल्व होता दिखेगा, फिर वापस हैवी आ जाता है, यानी ये इस तरह से चलता है। पर ये नींद का इश्यू तो रहता ही है इनको। यहाँ पर एक बढ़िया सा ट्रायंगल है, ये व्यक्ति को कवि बनाता है, विदेश से धन प्राप्त करवाता है, और ये ऑलरेडी विदेश में ही सेटल है। और ऐसे दूसरे भी ट्रायंगल है यहाँ पर, एक यहाँ पर भी है। या ये ट्रायंगल कवि बनाता है या विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है। इनकी जीवन रेखा भी अच्छी खासी चंद्र पर्वत पर जा रही है, तो ये भी एक तरह का योग ही गिन सकते हैं। और फेट लाइन भी सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। और एक ग्रेटर ट्रायंगल जरूर बन रहा है, पर दो तीन लाइनों को मिलाकर, तो बुढ़ापे तक इतना तो जमा कर लेंगे कि शांति से खा सके, और बुढ़ापे में अच्छा कमाएंगे भी।
शुक्र पर्वत व्यवस्थित है, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे गुण व्यक्ति में पाए जाते हैं। हृदय रेखा देखिए कितनी उत्तम है, पूरी जुपिटर से घुमाव ले रही है। ऐसे लोग एक तरह के देवदूत तरह के लोग होते हैं, सबका भला करने वाले, किसी का बुरा ये चाहते ही नहीं, इतने भले इंसान होते हैं। हाँ, प्यार का प्रदर्शन करना इनको पसंद आता है, थोड़े भावुक होते हैं, भावनाओं में निर्णय लेने वाले होते हैं और उस वजह से इनका यूज़ भी लिया जाता है, पर बहुत अच्छे इंसान होते हैं ये लोग। और दूसरा उदाहरण देखिए, ये लाइनें नीचे जाती है, ये लोग सेवाभावी लोग होते हैं, मित्रों को या सगे संबंधियों को पैसा देंगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा, इनको पता होने के बावजूद भी देते हैं। ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में लाइन होती है और ये लाइन है व्यक्ति की फ्लट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। हमने नींद का प्रॉब्लम तो माइंड लाइन पर देख लिया, पर एक फोर्क भी है ऐसा, ये व्यक्ति को बहुत शार्प बनाता है, यानी लेफ्ट पाम क्या काम करता है वो राइट को पता नहीं चलता, इतने शार्प होते हैं ये लोग। और पूरी माइंड लाइन जुपिटर से स्टार्ट हो रही है, अति महत्वाकांक्षी लोग होते हैं और धीरे धीरे चलकर नीचे जा रही है। तो जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी, धार्मिकता आएगी, सपने बढ़ जाएंगे। बाहर वालों के लिए उत्तम होते हैं, घर में किसी एक व्यक्ति को ज़्यादा बोल बोल करते हैं, ये इनका बहुत बड़ा माइनस पॉइंट होता है। जीवन में वो व्यक्ति बदलते रहते हैं पर एक व्यक्ति को टारगेट बनाते रहते हैं। अब इनकी जीवन रेखा पर चले। मैं जीवन रेखा स्टार्ट करने के पहले आप लोगों को एक और वस्तु दिखा दूं। इनका सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम था, ये 43 एज तक इनको शादी के बाद ये जीवन रेखा, उसके बाद इसी तरह कोई जीवन रेखा नहीं थी 43 के आसपास तक। तो शादी इनकी 32 में हुई है, 32 से लेकर 43 तक बीच बीच में ऐसे 3-4 बदलाव आए होंगे। 6-8 महीना इनको लगा होगा कि बहुत अच्छा हो गया जीवन, और वापस 6-8 महीने के बाद जीवन डिस्टर्ब हो जाता है। जैसे 43 के 4 साल पहले 39 में इस तरह का फीलिंग आया होगा, फिर उसके 3 साल पहले यानी 36 में इस तरह की फीलिंग आई होगी, यार हम तो सेट हो गए, एक आध साल प्लस माइनस गिन कर चलना साहब, हम सेट हो गए, अब जीवन उत्तम हो गया। पर जीवन उत्तम 43 के बाद ही इनका होना चालू हुआ होगा। उसके बाद भी माइनस पॉइंट है, वो मैं बाद में ले उस पर आऊँगा। पर 43 से एक ठहराव आता है जीवन में, उसके पहले ठहराव नहीं आता। और एक वस्तु के लिए मैं ये फोटोग्राफ पे वापस आऊँगा।
ये एक लाइन काटती हुई मुझे नज़र आ रही है और ये होगी काटने वाली तो एज ऑफ 29 में कोई तकलीफ आई होगी जीवन में। उसके बाद 31 के आसपास नियर एंड डियरर की डेथ हुई होगी और इस लाइन ने इनके जीवन में सेनाई का काम किया। ये एज ऑफ 32 में इनके जीवन में सेनाई बजी होगी, यानी शादी हुई। उसके बाद राहु रेखा है, इनको काटी 36 में, 38 में, 40 में और 42 में। इतनी राहु रेखा इनको जीवन में डिस्टर्ब की होगी। ये राहु रेखा यानी गरीबी में आटा गीला। फिर इनके जीवन में बदलाव आया ये 43 के आसपास। 43 में बदलाव आने के बाद मैंने ये लाइन देखी, यहाँ से जीवन थोड़ा सा सेटल होता हुआ इनको जीवन में दिखा होगा। उसके बाद एक लाइन ने ये यहाँ पर टच करते हुए दिखाई दे रही है। मैंने ये लाइन देखकर इनको पूछा कि क्या आपकी दूसरी शादी हुई है, तो इन्होंने कहा नहीं, मेरी तो एक ही शादी है। अब इस लाइन का अभी तक डाउट था तो मैं क्लियर करने की चाह में था, तो वो यहाँ पर इस फोटोग्राफ में क्लियर हो गया। ये यहाँ पर ये क्लियर कट ये लाइन काटते हुए दिखाई दे रही है, जो उस फोटोग्राफ में पूरी टच दिखाई दे रही है। और ये एज होगी इनकी उस समय काटने वाली एज 47। ये 47 में ये लाइन ने काटा। फिर 49 जो वर्तमान में समय चल रहा है उसमें भी एक राहु रेखा ने काटा हुआ है। अभी भी इनके जीवन में कोई ना कोई डिस्टर्बेंस चालू होगा। उसके बाद इनके जीवन में एक लाइन काटेगी 54 में। 54 के बाद 57 में एक ऑफशूट मिलेगा और कोई ना कोई उसके आसपास में नियर एंड डियरर की डेथ है। उसके बाद 59 में एक राहु रेखा काटेगी। 59 के बाद 62 में एक राहु रेखा काटेगी। 64 में एक ऑफशूट है। 68 में एक ऑफशूट है। 75 में एक ऑफशूट है और यहाँ पर नियर एंड डियरर की डेथ भी है।
फिर लास्ट ऑफशूट 80 में है। इस तरह से इनके जीवन में जो राहु रेखा का पीरियड बताया उस समय कोई ना कोई तकलीफ आएगी, पर अब आने वाले समय में राहु रेखा इनको इतना डिस्टर्ब नहीं करेगी, क्योंकि बहुत बड़ी साइन के धनी है ये। तो आने वाला समय इनका टर्निंग पॉइंट है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि 100% इनकी जो बुद्धि प्रतिभा उसका फल मिलेगा, पर जो बुद्धि प्रतिभा है पैसा कमाने के, उसका 50% आने वाले समय में तो मिलेगा। और वो कैसे मिलेगा, वो इनकी धन रेखा पर चलते हैं। इनकी धन रेखा, अगर इस धन रेखा को देखें तो केवल 33 से लेकर 35 तक अच्छी धन रेखा थी, उसके पहले तो पूरी खराब धन रेखा है फैली हुई। पर ये पीरियड था इनका संघर्ष वाला, बिना जीवन रेखा वाला, और उसमें एक कट आया 34 में, बहुत लंबा चौड़ा, तो इसने पेन दिया होगा इनको, कोई बड़ा आर्थिक नुकसान गया होगा इनको इस पीरियड में। उसके बाद भी देखिए धन रेखा में कोई दम नहीं है अप टू यहाँ तक। एक इन्वेस्टमेंट हुआ, ये इन्वेस्टमेंट हुआ होगा इनके जीवन में 45 के आसपास या फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव के आसपास हुआ होगा, फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव के आसपास हुआ होगा इनके जीवन में। उसके बाद भी यहाँ तक ये धन रेखा में दम नहीं है, और ये एज होगी लगभग वर्तमान में। जैसे ये राहु रेखा पूरी होगी, इनको अपने बुद्धि प्रतिभा का 50% ग्रोथ मिलनी चालू हो जाएगी, यानी इनका अच्छा समय शुरू हो जाएगा, और ये मिलेगा अप टू 55 तक, यहाँ तक ये ग्रोथ देगी। उसके बाद ये जो लाइन है ये इतनी खराब तो नहीं है, पर ये इस इनके बुद्धि प्रतिभा का केवल 30% देगी, ये 50% और ये 30%। पर जीवन यहाँ ही पूरा नहीं होता। एक और फोटोग्राफ है जो इनकी दूसरी कहानी भी हम आगे बढ़ते हैं। उसके बाद इनके जीवन में ये बीच बीच में दो तीन साल के लिए एक और इनकम का स्रोत बनेगा, इधर भी और एक इनकम का स्रोत, ये पर इतना बड़ा नहीं है, ये एक बनेगा, ये एक और बनेगा आने वाले समय में ग्रोथ। फिर यहाँ से एक और लाइन निकलेगी, ये इनकी बुद्धि प्रतिभा का ये एज निकलेगी और ये भी पूरी लाइन चलेगी, पर ये भी इतना हंड्रेड परसेंट रिजल्ट वाली लाइन नहीं है। और ये इनकी बुद्धि प्रतिभा का लगभग सेवेंटी परसेंट देगी, यानी इनके जो साइन है उसका ये सेवेंटी परसेंट देगी। तो आने वाला समय जो पहले भुगत चुके उतना अब भुगतेंगे नहीं, उतना पेन नहीं उठाएंगे जितना ये आर्थिक रूप से उठा चुके। यानी किसी न किसी रूप से इनके जीवन में आर्थिक उन्नति होगी। 55 तक तो गोल्डन पीरियड रहेगा, अभी से लेकर 55 या 56 तक। उसके बाद ये 58 से फिर ये चालू हो जाएगा और उसके बीच में भी इनकम के सोर्स क्रिएट रहने वाले हैं किसी न किसी रूप से। तो आने वाला समय अब काफ़ी उत्तम रहेगा। मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगा दो साल के बाद मुझे फीडबैक भी ज़रूर देना और वो फीडबैक मैं कम्युनिटी टैब में पोस्ट करूंगा। जो मैंने कहा वो आपके जीवन में हो रहा है कि नहीं, वो आप मुझे जानकारी देना। तो कहने का मतलब साइन आ जाने से ही आपका जीवन उत्तम हो जाता है, ऐसा नहीं। हाँ, आम लोगों से तो भी काफ़ी अमीर रूप से जीवन जिए होंगे, पर खुद की जो ग्रोथ होती है, जो इनके पास प्रतिभा है, वैसी कभी प्रोग्रेस इनको नहीं मिली होगी। और हंड्रेड परसेंट तो अच्छी धंधे का है ही नहीं, पर फिर भी जो इन्होंने जीवन गुजार चुके उससे तो कई गुना ज़्यादा अच्छा जीवन आने वाले समय में ये जिएंगे और अच्छा खासा पैसा कमाएंगे। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।